आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Garlic Peppar Mushroom की रेसिपी। जब आपके पास समय हो कम, हल्के फुल्के भूख में फटाफट से कुछ बना के खाना हो तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
Garlic mushroom बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम मशरूम लिया है। मशरूम का जो एक पैकेट होता है ना वो 200 ग्राम का होता है। तो इसे मैंने धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है। उसके बाद मैंने इसे थोड़े बड़े-बड़े पीसेस में काटा है। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा छोटे पीसेस में काटेंगे तो जब ये पकेगा ना तो पकने के बाद ये बहुत छोटे-छोटे हो जाएंगे, तो थोड़े इसे बड़े-बड़े पीसेस में काटें। अब आपको यहाँ पे चाहिए होगा एक चम्मच काली मिर्च। काली मिर्च को हम दरदरा कूट लेंगे क्योंकि फ्रेश काली मिर्च का जो टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप यहाँ पे रेडीमेड पिसा हुआ जो पाउडर आता है ना उसका इस्तेमाल ना करें। तो यहाँ पे काली मिर्च को मैंने दरदरा कूट लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। अब आप पैन में थोड़ा सा बटर डाल दें। गैस का आंच बिल्कुल धीमा रखें, नहीं तो बटर बहुत जल्दी जलने लगता है। बटर हमारा ना जले इसलिए यहाँ पे हमें थोड़ा सा रिफाइन तेल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो अब हम क्या करेंगे कि इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का आंच धीमा रखें और अब आपको यहाँ पे डालना है दो चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन का जो फ्लेवर है इसमें बहुत अच्छा आता है और इसमें हमें थोड़ा सा ज़्यादा ही लहसुन का इस्तेमाल करना है और लहसुन को आपको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटना है। अब आप क्या करें कि लहसुन को थोड़ा सा बटर और तेल के साथ पका लें। तो इसे पकाते हुए पूरे 20 सेकंड हो गए हैं। ध्यान रखिएगा कि इसका कलर आपको नहीं चेंज करना है। बाद में भी ये मशरूम के साथ पकेगा ना तो अच्छा सुनहरा कलर इसके ऊपर आ जाएगा। तो अब आप यहाँ पे कटा हुआ मशरूम डाल दें। गैस का आंच मीडियम कर दें, क्योंकि अगर आप इसे धीमी आंच पे पकाएंगे ना तो मशरूम के डालते ही इसमें से बहुत सारा पानी निकलने लगेगा और मशरूम का जो अनुपात है वो बहुत छोटा हो जाएगा और इसमें वो टेस्ट नहीं आ पाएगा। तो मीडियम आंच पे आप इसे तीन से चार मिनट तक भून लें। जब आप इसे बटर के साथ भुनेंगे ना तो बटर का जो फ्लेवर है वो मशरूम में बहुत लाजवाब आता है। अच्छा, इस रेसिपी की खास बात यह है ना कि मात्र दस मिनट में बनके तैयार हो जाता है। जो लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं वो लोग ना मशरूम बहुत शौक से खाते हैं। तो फटाफट से आप इस Garlic mushroom को बना के सर्व कर सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पे डालना है थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। तो मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है। बाकी आप अपने तीखे के अनुसार इसमें चिली फ्लेक्स का जो अनुपात है वो बढ़ा सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कुटी हुई काली मिर्च। तो मैंने यहाँ पे पूरा काली मिर्च नहीं डाला है, सिर्फ एक चौथाई चम्मच काली मिर्च डाला है। चाहें तो अपने स्वाद के अनुसार इसका अनुपात भी आप बढ़ा सकते हैं। आधी छोटी चम्मच ऑरगैनो डाल दें। ऑरगैनो इसके अंदर बहुत अच्छा टेस्ट लेकर आता है। अगर आपके पास ऑरगैनो नहीं है तो आप मिक्स्ड हर्ब का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब आप यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाल दें, लेकिन नमक डालते समय ध्यान रखिएगा कि हमने इसमें बटर का इस्तेमाल किया है और बटर में भी नमक होता है, तो नमक हिसाब से डालें। तो सभी चीज़ों को यहाँ पे आप अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, थोड़ा सा बटर और डाल देना है। जैसे ही बटर डाल के आप मिक्स करेंगे ना, मशरूम के ऊपर एक बहुत अच्छी शाइनिंग आ जाएगी और मशरूम का जो टेस्ट है वो भी काफ़ी बढ़ जाएगा। तो बस अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि ताज़ा बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते डाल दें। हरी धनिया का इस्तेमाल इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा करना है, क्योंकि हरी धनिया का जो फ्लेवर है ना वो बहुत अच्छा आता है इस रेसिपी में। तो बस अब आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें और ये हमारा पेपर garlic mushroom बनकर तैयार है गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। उम्मीद करती हूँ कि आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो। अच्छा, एक बात और कि इस रेसिपी का मज़ा तभी आएगा जब आप इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे, क्योंकि जैसे ही ये ठंडा होगा बटर इसके ऊपर जम जाएगा तो वो स्वाद नहीं आ पाएगा। तो मैं तो इस रेसिपी का आनंद उठा रही हूँ, आप भी बनाएं, खाएं और अपने परिवार में सभी को खिलाएं। रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय मुझे देने के लिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।